गूगल पे जाना है और यहाँ पे मैंने motivational quotes का यूज किया था वीडियो में तो यहाँ पे मैंने search किया motivational quotes in Hindi यहाँ पे बहुत तरे ब्योसाइट आपको देखने को मिल जाएंगे यहाँ से किसी भी एक ब्योसाइट को हम open कर दें अब देखे इसी ब्योसाइट से मैंने यह जो motivational quotes था उसको लिया था आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ भी है अगर आप अपनी सोच को निखारते हो तो आप वास्तों में अपनी जिंदगी को निखारते हो और कभी-कभी यह परिवर्तन एकदम पलक जपकते ही हो जाता है यह ऐसे ही हो जाता है जैसे एक सकरात्मक सब्द किसी को मुस्कुराहट दे देता है तो यहाँ से simply आप क्या कर सकते हैं इसको copy कर सकते हैं ठीक हमेशा content मुझे कही न कहीं से मिलते रहता है मैं यहाँ से इसको copy करूँगा copy करने के बाद हम फिर साएंगे google पे और google पे आपको क्या करना है search करना है 11 labs ठीक यहाँ से हम इस text को voice में convert करने वाले हैं simply आप इसको open करेंगे यहाँ पे देखिए आपके सामने कुछ इस तरह का interface आएगा और यहाँ पे आप एक और चीज़ देखिए word limit जो है यह 333 है तो simply हम क्या करेंगे यहाँ पे इसको paste कर देंगे paste कर देंगे 200 letter का हुआ है यह simply आप यहाँ पे देख सकते हैं चलिए अब हम क्या करेंगे यहाँ पे अलग-अलग character है तो आप character भी choose कर सकते हैं तो हम यहीं choose करते हैं दूसरा नहीं लेंगे यहाँ पे अलग-अलग language भी आपको मिल जाएंगे तो simply हमारा Hindi selected है पहले से अब आपको क्या करना है इस पे click करना है यह generate होना है start हो जाएगा generate होने के बाद अस्टिये पहले आपको review भी देगा तो simply यहाँ देखिए एक दम जो है यह अलग-अलग हो गया है तो हम इसको थ्वासा चेंज कर देते हैं अगर आप अपनी सोच की हो गया है तो इसको हम को कर देते हैं सोच को ठीक तो असा चेंज कर देंगे उसके बाद हम फिरसे REGENERATE कर लेते हैं इसको ठीक तो असा गर्वर हो गया था इसको हम लूप ये देखिए फिरसे REGENERATE करते हैं इस पे आप कलिक करेंगे तो आपको बिल्कुल भी यकिन नहीं होगा लेकिन आपको यहाँ पर यकीन करना होगा क्यूंकि यह बिल्कुल सही तो आप वास्तव में अपनी जिन्दगी को निखारते हो तो सिंपली अब सही हो गया अब आपको क्या करना है यहाँ पर साइड में डाउनलोड का बटन दिखेगा इस पर आपको क्लिक करना है और डाउनलोड पर क्लिक कर देना यह डाउनलोड हो गया अब हम लोग क्या करने वाले हैं Character खोजने वाले हैं तो उसके लिए आपको Lexica AI पे जाना है ठीक यहाँ पे सबसे टॉप में ही आपको मिल जाएगा और यहाँ पे हम सर्च करेंगे Indian Old Man आपको जैसा चाहिए Indian Young Man चाहिए Indian Woman चाहिए मतलब जैसा आपको character चाहिए यहाँ से आप डाउनलोड कर लेंगे देखिए बहुत सारे यहाँ से images आपको मिल जाएंगे यहाँ पे दुसरा हम सर्च करते हैं Indian Young Young Man यह देखिए जस्ट अभी आएगा देखिए यहाँ पे बहुत सारे आगए तो यहाँ से कोई भी आप डाउनलोड कर सकते हैं जैसे मालीजे कि मुझे यह वाला डाउनलोड करना है Simply हम इसको select करेंगे और यहाँ पे देखिए साइड में डाउनलोड का बटन मिल जाएगा यहाँ पे आपको और सारे alternatives में मिल जाएगे इसमें से किसी को भी आप डाउनलोड कर सकते हैं Simply आप decide कर लिजेगा इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं आप इस पे click करके रखेंगे तो भी आपको यहाँ पे download image का option मिल जाएगा यहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं तो चलिए हमारा character भी download हो गया अब हम लोग यहाँ पे search करेंगे DID DID AI search करने के बाद सबसे top में आपको मिल जाएगा इस पे click करना है यह open होगा यहाँ पे just कुछ इस तरह का interface आपको दिखेगा try for free यहाँ पे देखिए इस पे आपको click करना है just आपके सामने कुछ इस तरह का interface आएगा अब यहाँ पे सबसे पहले आपको login करना है just मैं आपको तरीके बताऊंगा कि आप कैसे इसी DID AI का यूज करके बहुत ज़दा गुडियों बना सकते हैं just मैं आपको बताऊंगा क्या करना है यहाँ पे सबसे पहले यह जो guest आप देख रहे हैं इस पे click करके आपको login करना है यहाँ पे देखिए just यहाँ पे login का option अभी नहीं आ रहा हाँ यहाँ पे देखिए नीचे है login या sign up तो just हम इस पे click करते हैं click करने के बाद just यहाँ पे हम अपने google से ही sign up कर लेते हैं तो इस पे click करते हैं sign up कर लेना है simply आपको तो simply यहाँ पे मैंने sign up कर लिया है देखिए यहाँ पे मेरा sports वाला sign up हो गया है already मैंने 3 videos पहले से भी create किया हुआ है इसी AI का use करके आज हम फिर से नया create करने वाले हैं यहाँ पे आपको add का option मिलेगा इस add वाले button पे click करके आपको character को add करना है तो यहाँ से हम मैंने बहुत सारा download किया हुआ है तो इस वाले character को हम लोग add करने वाले हैं simply इसको select करके done पे click करेंगे यह देखिए add होना start हो गया अब यह जब तक add हो रहा है तब तक आपको इधर से audio को add करना यह देखिए just मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे simply आप अपने script को copy paste कर सकते हैं यह direct यहाँ से भी vice over कर देगा बट ज़्यादा से ही रहता है इसमें audio को add करना because यहाँ पे word limit है तिक और audio में आप 2 मिनट का 3 मिनट का आराम से audio add कर सकते हैं ठीक तो चली हम क्या करते हैं side वाले पे click करते हैं यह जो है side वाला जो option है इस पे हम लोग click करते हैं यहाँ पे upload your voice का आपको option देखने को मिल जाएगा इस पे आपको click करना है click करने के बाद यहाँ पे files पे click करना है just हम लोग यहाँ पे click करके audio को select करेंगे this week पे click करते हैं और यहाँ पे बहुत सारा audio है तो इसमें से हम इस पे click करते हैं पहले हम इसको सुन लेंगे उसके बाद हम इसको add करके देखेंगे तो just पहले सुनते हैं सफलता पाने के लिए प्रत्य एक दिन आपको अपने लक्षय के थोठा नजदीक आना चाहिए और इसके लिए आपको अपने आपको बहतर बनाने के हर एक अवसर को उपियोग करना चाहिए तो just आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा audio जो है वो add हो गया है अब हम लोग generate video पे click करेंगे यहाँ पे सबसे top में आपको generate video का option मिलेगा इस पे आपको click करना है आपका video जो है इस पे click करने के बाद generate होना start हो जाएगा तो just हमारा video जो है वो generate होना start हो रहा है तो आसा time लगता है just यहाँ पे generate हो रहा है एंड उसको edit कैसे करना है ये भी मैं आपको इसी वीडियो में दिखाऊंगा तो आपको चिंता नहीं करना है सब कुछ आपको इस वीडियो में सीखने को मिलेगा तो simply यहाँ पे हमारा वीडियो जो है वो generate हो चुका है जस्ट मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ यहाँ पे यह गोल गोल गुम रहा है तो simply आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपका वीडियो बन जाएगा अब यहाँ पे नीचे आपको डाउनलोड का बटन दिखेगा जस्ट यहाँ पे देखिए इस डाउनलोड वाले बटन पे आप क्लिक करेंगे तिक यह डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा जस्ट अभी नहीं हुआ फिर से हम क्लिक करते हैं अब यहाँ से आपका वीडियो डाउनलोड हो गया जितना मन चाहे उतना वीडियो आप बना सकते हैं अब यहाँ पे देखिए अगर आप अपने एक जीमेल से इसमें लॉग-इन करेंगे तो एक Gmail से आपको 20 credit मिलता है, तो आप multiple Gmail का use कर सकते हैं, या आपके दोस्त का, आपके भाई का Gmail का use करके भी आप वीडियो बना सकते हैं, तिक मेरे पास तो already 10 Gmail है, अब simply आप सोच सकते हैं, 10 Gmail से मैं वीडियो बनाऊंगा, एक से 20 credit, मतलब 20 वीडियो मैं बना सकता हूं, तो 10 से 200 वीडियो मैं बना सकता हूं, तो इस तरीके से आप अलग-अलग Gmail से लॉग इन करके वीडियो बना सकते हैं, अब इसको edit कैसे करना है तो वो देख लिजे, दोस्तों वीडियो को edit करने के लिए हम लोग काइन मस्टर एप का यूज करने वाले हैं, सिंप्ली आपको काइन मस्टर एप को open करना है, यहाँ पे आपको create के button पे click करना है, 9 is to 16 का ratio select करके और यहाँ पे आपको नीचे create का button दिख जाएगा, इस create वाले button पे click कर देना है, अब आपके सामने कुछ इस तरह का interface आएगा, यहाँ पे सबसे पहले आपको अपने वीडियो को select करना है, तो यहाँ पे हम अपने वीडियो को select कर लेते हैं, उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे एक option मिलेगा pen and zoom का, इस पे click करना है, इसको zoom करके पूरे frame में पहले fit कर लेना है, उसके बाद equal के sign पे click करना है, back पे click करना है, फिर से back पे click करना है, इसको हम इधर side में रख देते हैं, अब यहाँ पे सबसे पहले हम इसमें text effect अड़ करने वाले हैं, मतलब कि जो कुछ भी बोल रहा है, उसको हम लिखने वाले हैं, इसको आप manually मतलब खुद से type भी कर सकते हैं, नहीं तो कुछ app हैं, जिनका use करके आप auto caption भी generate कर सकते हैं, थिक बट उसमें थ्वासा उतना अच्छा से काम नहीं करते हैं, इसलिए यहाँ पर manually आप type करेंगे, तो ज़्यादा बिट रहेगा, ठीक तो वह मैं आपको type करके भी दिखाऊंगा, बट उससे पहले देखिए, इसमें अगर आप चाहें तो कोई video clip, कोई images भी add कर सकते हैं, जैसे देखिए, देखिए, यहाँ पर जैसे मा लिजे कि मुझे कोई clip add करना है, तो simply layer पर click करेंगे, media पर click करेंगे, और यहाँ पर download के button पर click करते हैं, और इधर से मैं कोई image add करके आपको दिखाता हूं, जैसे मा लिजे कि school going जो students हैं, इन्हीं को मैं add करता हूं, जहाँ पर, ठीक, उसके बाद क्या करना है, इसको add करने के बाद जस्ट मैं play करता हूं, लक्षे के थोड़ा नजदीक देखिए, जस्ट, आना चाहिए, तो जस्ट हम थ्वासा और काना चाहिए, क्यांची पर click करके right cut कर देंगे, अब यह जो हमारा image है, इसमें हम थ्वासा motion लानी वाले हैं, तो motion लानी के लिए आपको क्या करना है, यह जो आप key देख रहे हैं, इस key पर आपको click करना है, उसके बाद आपको क्या करना है, थ्वासा आगे आना है, इसको lock कर देना है, तिक उसके बाद आपको क्या करना है फिर से starting में आना है और इसको कुछ इस तरह से zoom करते हुए rotate करना है तिक अब आप फिर से back करेंगे फिर से back कर दीजी अब play करके देखिए यहीं जो है इसमें फासा effective आपको दिखेगा यह देखिए तो कुछ इस तरह से आप इसमें images add कर सकते हैं वीडियो clip add कर सकते हैं अब इसमें text effect कैसे add करना है तो उसके लिए एक बार हम इसको play करेंगे सफलता पाने के लिए प्रतीक दिन आपको तो just layer पर क्लिक करते हैं text पर क्लिक करते हैं अब हम यहाँ पर लिखते हैं सफलता पाने के लिए प्रतीक दिन आपको just हमने लिखा इसको थो आसा cut कर देते हैं कुछ इस तरीके से okay करते हैं और यहाँ पर नीचे लाकर हम इसको ऐसे set करेंगे set करने के बाद आपको font पर क्लिक करना है यहाँ पर कोई भी एक font आप चूज कर सकते हैं उसके बाद नीचे आप color भी चूज कर सकते हैं तो just मैं ये वाला इसमें से कोई भी एक color चूज कर लेता हूँ just यही color हम चूज कर लेते हैं उसके बाद नीचे जाना है नीचे जाने के बाद आपको background color का option मिलेगा इसको enable करना है back कर देना है तिक उसके बाद आपको फिर से इस पर click करना है in animation में click करना है नीचे जाना है और यहाँ से कोई भी एक effect आप use कर सकते हैं तो just हम यही वाला effect product यूज करते हैं अब आपको थोड़ा सा इसको क्या करना है आगे कर देना है तिक इस तरीके से अब play करिए अब आपको क्या करना है इसको खीच कर पूरे वीडियो में पहले fit कर ले जाना है वीडियो जो कर दो कर लवक, क्या कर दो कर दो है झाउत कर तो खूरे में रजब आपको बूराए जाए च्लेगक टूरी की जहां एक ही जगे मिले ग्रोसरी का हर समान अमेजन फ्रेश से घ्रोसी लाओ नहीं तो महिंगा पढ़ेगा मतलब जितना लॉग आपका वीडियो है उतना लंबा इसको खीच लेना है अब देखिए इसको इडिट कैसे करने है प्रतियक दिन आपको जैसे ही बोला उसके बाद आपको कैंची पे क्लिक करना है, स्प्लीट करने के बाद इसके बाद जो कुछ भी बोल रहा है, उसको आपको इडिट करना है, फिर से देखिए, मैं प्ले करता हूँ सफलता पाने के लिए प्रतियक दिन आपको अपने लक्ष के थोड़ा नजदीक आना चाहिए, तो जस्ट हम इडिट पे क्लिक करेंगे, ये नो करते हैं, अभी लेटर कर देते हैं, यहाँ पे फिर से हम इसको चैंज कर देंगे, अपने आपको अपने लक्ष के थोड़ा नजदीक आना चाहिए, तो जस्ट हम ने लिखा, उसके बाद हम इसको भी थोड़ा इडिट कर देंगे, यहाँ से कट करते हैं, ओक्य करेंगे, यहाँ पे सेट कर देंगे, ठीक, अब देखिए इसको हम प्ले करते हैं, सफलता पाने के लिए प्रती एक दिन आपको अपने लक्ष के थोड़ा नजदीक आना चाहिए, तो कुछ इस तरीके से जैसे ही आप इसके बाद बोलेगा, नजदीक आना चाहिए, फिर आपको रोकना है, कैची पे क्लिक करके एस्प्लेट कर देना है, टिक, इसके आगे आप चाहें, तो कोई वीडियो क्लिप, इमेजज इसी तरीके से एड कर सकते हैं, एंड ये जो टेक्स्ट इफेक्ट है, बार-बार आपको इसी तरह से स्प्लेट करना है, इडिट पे क्लिक करके इसको चेंज करते जाना है, तो आई होप आप समझ गए कि इसको कैसे इडि